दुनिया भर के वैग्यानिक परेशान है कि अब धर्ती की तरफ अंतरिक्ष से आने वाली खतरों की सूचना कौन देगा क्योंकि ऐसे खतरों की जानकारी देने वाला दुनिया का सबसे बड़ा एंटीना तूट चुका है यह एंटीना जिन लोहे के केबलों से जुड़ा हुआ है वो भी तूट रहे हैं इस एंटीना के उपर जेम्स बॉन्ड सीरिस की मूवी गोल्डन आई की शूटिंग भी हुई थी जानकारी के मुताबिक एंटीना अंतरिक्षी की गहराईउं से आने वाले खत्रे जैसे एस्टरोइट्स, मेचुराइट्स, आध की जानकारी दुनिया भर के वैग्यानिकों को देता है यह एंटीना लगा है आरसीबो अब्जर्वेटरी में यह प्यूर्टो रिको में इस्थित है इसका संचालन एना जी मेंडेज यूनिवर्सिटी, नैशनल साइंस फाउंडेशन और यूनिवर्सिटी अफ फ्लॉरिडा मिलकर करते है इस अब्जर्वेटरी में एक हजार साथ पीट, तीन इंच डायमीटर का एक बड़ा गोलाकार एंटीना है जो दूर अंतरिक्ष में होने वाली गतिविदियों को पकड़ता है इसका मुख्य काम धर्ती के तरफ आ रही खगोली अवस्तों के बारे में जानकारी देना है एक हजार साथ पीट व्यास वाले एंटीने में 40,000 एलमूनियम के पैनल्स लगे हुए हैं जो सिगनल रिसीव करने में मदद करते हैं इस एंटीना को आरसीवो रडार कहते हैं आरसीवो अब्जर्वेटरी को बनाने का आइडिया कारनल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर बिलियम ई गार्डन को आया था इस अब्जर्वेटरी को बनने में 3 साल लगे थे पता दें कि इस एंटीना की मदद से दुनिया भर के करीब 200 साइंटिस्ट अंतरिक्ष पर नजर रखते हैं सिर्फ इतना ही नहीं यह जगा परेटकों के बीच भी काफी प्रिसिद्ध है यहाँ पर हर साल करीब 1 लाग परेटक आते हैं ताकि वो इस एंटीना को देख सके और यहाँ पर किये जारहे कारियों के बारे में जानकारी हासिल कर सके इस एंटीना ने पिछले 50 सालों में कई चक्रवातों और भुकंपों की जानकारी भी दी है अब साइंटिस्ट हैरान है कि करीब 900 टन का यह धाँचा कुछ ही केबल्स पर टिका हुआ है इसे तत्काल रिपेरिंग की जरूरत है अगर जल्द ही इसकी मरमत नहीं की गई तो पूरा का पूरा धाँचा गिर सकता है अगर यह धाँचा गिर गया तो इसे वापस बनाने में काफी समय लग जाएगा साइंटिस्ट ने टूट फूट का अकलन किया तो पता चला कि करीब 90 करोड रुपै का नुकसान हो चुका है फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको हमारी यह वीडियो इंटरस्टिंग लगी तो इसको शेर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें